मॉर्निंग स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स अपनी हिंदी व्याकरण की बुक खोलो पेज 56 पार्ट नंबर तेरह, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। स्टूडेंट्स आज हम अनेक शब्दों के लिए एक शब्द पढ़ेंगे। देखो स्टूडेंट्स कई बार हम अपनी बात को थोड़े से शब्दों में कहने का प्रयास करते हैं। तो जब हम अपनी बात को थोड़े से समय में कहने का प्रयास करते हैं, थोड़े शब्दों में कहते हैं तो यह रूप भाषा को सही तथा सुंदर रूप प्रदान करता है। तो आप देखो और हम बात जल्दी भी कह देते हैं। अब देखो यहाँ आपके पास उदाहरण है, एग्जाम्पल है, जैसे जो कपड़े धोता है। देखो जो कपड़े धोता है, इसमें कई शब्द है ना, जो कपड़े धोता है, और इसको हमने एक ही शब्द में कह दिया धोबी, ठीक है ना। ऐसे ही ये देखो जो खेती करता है, इसमें कई शब्द आ गए, जो खेती करता है, कितने शब्द आ गए, और इसको एक शब्द में हमने क्या कह दिया, किसान, ठीक है। इसको हमने थोड़े शब्द में कह दिया ना। इसी प्रकार और ये देखो बहुत से वाक्यांश है नीचे, देखो जैसे जो जूते ठीक करता है मोची, जो बीमार का इलाज करे डॉक्टर, जो नगर में रहता हो नागरिक, ठीक है, जो शहर में रहता हो शहरी, जो युद्ध लड़ता हो योद्धा, विद्यालय जाने वाला विद्यार्थी। आप विद्यार्थी हो ना, विद्यालय जाते हो ना, तो देखो एक तो विद्यालय जाने वाला, इसको कहने में टाइम भी लग रहा है और ज़्यादा अक्षर भी बोले जा रहे हैं, और इसको हमने फटाफट क्या कह दिया, विद्यार्थी, ठीक है। जैसे सेवा करने वाला सेवक, चिट्ठी पहुंचाने वाला डाकिया, जो शाक सब्जी खाता हो शाकाहारी, जो मांस खाता हो मांसाहारी, जो सब कुछ खाता हो सर्वाहारी, जो आकाश में उड़ने वाला नभचर, नभ क्या होता है, आकाश, ठीक है ना। पक, आकाश में कौन उड़ते हैं, पक्षी, पक्षी उड़ते हैं ना, तो उनको हम क्या कहते हैं, नभचर। ऐसे जो जल में रहते हैं वो जलचर, जो भगवान में विश्वास रखता हो आस्तिक, जो भगवान में विश्वास नहीं रखता हो नास्तिक। अब देखो हमें जो भगवान में विश्वास ना रखता हो कितना लंबा हो गया, लेकिन हमने इसको फटाफट क्या कह दिया, नास्तिक। मिट्टी के बर्तन बनाने वाला कुम्हार, ठीक है। तो स्टूडेंट्स अब आप देखो, आपको ये पेज 57 पर चित्रों को देखकर बताइए ये कौन है। ये इसमें चित्र दे रखे हैं और वाक्य लिखे हुए हैं, तो आपको ये कंप्लीट करने हैं। देखो मैं कपड़े धोता हूँ, बताओ मैं कौन हूँ, ये आपको यहाँ लिखना है, अपने आप लिखोगे। मैं जूते बनाता हूँ, बताओ मैं कौन हूँ। मैं बस चलाता हूँ, बताओ मैं कौन हूँ। मैं शहर में रहता हूँ, बताओ मैं कौन हूँ। आपने ये देखनी है वीडियो अच्छे से और फिर ये आपको पूरे करने हैं। मैं जल में, हम जल में रहते हैं, बताओ हम कौन हैं। मैं बच्चों को पढ़ाती हूँ, बताओ मैं कौन हूँ। ये आपको पूरे करने हैं। Okay students.